नमस्कार दोस्तों आपका मारे चैनल डियाएन आ सुछ में स्वागत है आज की वीडियो में हम बात करेंगे relation between threads and needle किस needle में किस ply और number का thread ूज़ के जाता है आज की वीडियो में यह हम आपको बताएंगे देखे, thread in ply thread in number, needle number two ply thread का यूज के जाता है close seam के लिए और number में इसकी बात करें तो इसको बोलते है T60 और इसके लिए 11 number needle यूज की जाती है बात करते है 2 and 3 ply 2 ply thread को बोलते है T60 और 3 ply thread को बोलते है T14 14 number के needle में यूज की जा सकते है बात करते है 3 ply 3 ply को बोलते है T40 और 3 ply के लिए 16 number needle यूज की जाती है बात करते है 6 ply के 6 ply thread को बोलते है T20 और इस धागे के लिए 18 number की needle यूज की जाती है 6 और 9 ply के thread की बात करें तो T20 6 ply के thread को बोलते है T20 और 9 नमबर के धागे को बोलते है T15 और इन दोनों के लिए 19, 20 और 21 ये तीनों needle फ्रियो की जा सकती है 6 और 9 ply के धागे 19, 20 और 21 नमबर के needle इनके लिए यूज की जा सकती है 16 ply के thread इसके लिए कोई number नहीं होता है 16 ply बोलते हैं और needle 45 नमबर की यूज की जाती है 24 ply इसके लिए भी कोई number नहीं होता है 45 नमबर की needle यूज की जाती है दोस्तों ये आपको समझ में आगे होंगे वीडियो फसंद एतों से लाइक कराएं चैनल को सब्स्क्राब कराएं और दोस्तों के साथ सेयर कराएं थैंक यू